हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है यहाँ पे टाटा ग्रुप की तरफ से बम्पर भर्ती का ये एक ऑफिशियली नोटिफिकेशन अनाउंस किया गया है और यहाँ पे अच्छी खासी नंबर ऑफ वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे 1122 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है और ये सारी वैकेंसी मेरे भाई परमानेंट जॉब रहेगी। सैलरी बहुत ही बढ़िया आपको देखने को मिलेगा। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ बात की जाए यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, कौन-कौन सी ब्रांच एलिजिबल रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, जॉब लोकेशन आपको क्या देखने को मिलेगा और आपका सैलरी क्या रहने वाला है, ये सारी चीज़ें मैं पहले ही वीडियो के शुरुआत में क्लियर कर दूंगा ताकि आप में से किसी का टाइम वेस्ट ना हो। देखिए, बात की जाए पोजीशन के बारे में तो यहाँ पे आपका जो पोजीशन रहेगा सुपरवाइजर के पदों के लिए वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी है। उसके अलावा यहाँ पे आपका सेफ्टी डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी निकाला गया है, जैसे कि सेफ्टी इंचार्ज का, सेफ्टी ऑफिसर का और सेफ्टी इंजीनियर का। साथ ही साथ यहाँ पे आपका जो वैकेंसी रहेगा वो आपका रहेगा साइट इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी देखने को मिलेगी, असिस्टेंट इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी देखने को मिलेगी और भी अलग-अलग टाइप के पद आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और इसके अकॉर्डिंग जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपने यहाँ पे बीटेक कर रखा है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपने यहाँ पे बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखा है आप इसको अप्लाई कर पाओगे। साथ ही साथ यहाँ पे ऑल ब्रांच एलिजिबल है, किसी भी ब्रांच में अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, एम ई एम टेक कर रखा है, इसको अप्लाई कर पाओगे। लेकिन आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन में 60% का क्राइटेरिया कंप्लीट होना जरूरी है, मतलब कि 60% आपके डिप्लोमा में, बी बी टेक में, या फिर अगर आपने एम ई एम टेक कर रखा है उसमें 60% आपके होने जरूरी है, तो ही आप एलिजिबल रहोगे। अब बात कर लेते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर दीजिएगा। टारगेट हमने रखा है यहाँ पे 900 प्लस लाइक का। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आप अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जैसे कि आपकी ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो, एक्सपीरियंस होल्डर हो, साथ ही साथ कौन सी लोकेशन में जॉब को सर्च कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें कमेंट बॉक्स में बता देना। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा। और अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है कनेक्ट विथ मी का। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने डायरेक्टली टैब ओपन हो जाएगा और आप यहाँ पे उन सारे प्लेटफॉर्म को यूज़ कर सकते हैं जो कि आप यूज़ करते हैं जिनका, जैसे कि टेलीग्राम, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप, सारे लिंक मैंने यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिए हैं। आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है और डायरेक्टली आप ज्वाइन कर सकते हैं और हमसे बात भी कर सकते हैं। आपका कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। एंड साथ ही साथ यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे प्रोवाइड करवा रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को।
आप यहाँ पे क्लिक करके उन सारे स्टूडेंट की लिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं जो कि आज हमारे चैनल के थ्रू टॉप एमएनसी कंपनी में काम कर रहे हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। देखिए, मैंने आपको अप्लाई लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के कमेंट बॉक्स के अंदर दे रखा है, वहाँ पे क्लिक करके आप इसको डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अप्लाई करने से पहले एक बार वीडियो को पूरा देख लेना, इससे आपको समझ में आएगा कि अप्लाई कैसे करना है, सैलरी पैकेज आपका क्या रहेगा, जॉब लोकेशन क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, इवन कंपनी कौन कौन सी फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करवाएगी, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर लेंगे। मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ यहाँ पे लिंक्डइन पे, जहाँ पे इन्होंने जॉब वैकेंसी डाली है। देखिए, अगर आपने लिंक्डइन को डाउनलोड नहीं किया अपने मोबाइल में, लैपटॉप में, तो प्लीज़ इसको डाउनलोड कर लेना। और ये एक फ्री का ऐप है, मतलब कि आपको कोई भी पैसा यहाँ पे पे नहीं करना। जैसे आप फेसबुक का, इंस्टाग्राम का यूज़ करते हैं, अब अगर वैसे ही अगर आप लिंक्डइन का यूज़ करेंगे और यहाँ पे आप अपनी प्रोफेशनल प्रोफाइल को क्रिएट करेंगे तो उससे बहुत फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा ये है कि आप एचआर से कनेक्ट हो सकते हैं, एचआर से बात कर सकते हैं, किसी भी जॉब का रेफरेंस ले सकते हैं। और डायरेक्टली यहाँ पे कंपनी के जो पेजेस हैं वो क्रिएट हो रखे हैं, जैसे कि यहाँ पे टाटा का है, एल एन टी का है, आप जिंदल स्टील ग्रुप का है, और भी बहुत सारी कंपनी के पेजेस हैं और वहाँ पे आपको डायरेक्टली जॉब अपडेट मिल जाएगा। और अगर आपने हमको लिंक्डइन पे फॉलो नहीं कर रखा है तो फॉलो कर लेना। मैं वहाँ पे पर डे 15 से 20 जॉब अपडेट अलग-अलग ब्रांच से रिलेटेड डालता रहता हूँ, क्योंकि सारी ब्रांच को कवर करना यूट्यूब पे पॉसिबल नहीं है। तो मैं लिंक्डइन पे भी जॉब अपडेट देता रहता हूँ, तो वहाँ पे भी आप हमको फॉलो कर लीजिएगा। लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, या फिर आप लिंक्डइन पे सर्च कर सकते हैं naukari wala, आपको हमारी आईडी मिल जाएगी और वहाँ पे जाके फॉलो कर पाएंगे। अब बात की जाए वैकेंसी के बारे में, तो यहाँ पे जो आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा वैकेंसी निकाली गई है। साथ ही साथ ये इनका ऑफिशियली लिंक्डइन पेज के थ्रू वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है। एंड यहाँ पे अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, बीटेक कर रखा है, या फिर अगर आपने बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखा है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो डायरेक्टली आपका वॉक इन इंटरव्यू के बेस पे देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा और अपने वॉक इन इंटरव्यू को अटेंड करना पड़ेगा। अगर आप वॉक इन इंटरव्यू के लिए यहाँ पे जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप यहाँ पे जा सकते हैं और अपने वॉक इन इंटरव्यू को अटेंड कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे अलग-अलग टाइप की पोजीशन देखने को मिलेगी, जैसे कि यहाँ पे सुपरवाइज़र के पदों के लिए वैकेंसी है।
इंजेक्शन मॉडलिंग एंड यहाँ पे टूल क्राइब का डिपार्टमेंट आपको देखने को मिलेगा, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट आपको देखने को मिल जाता है, सीटर्स डिपार्टमेंट आपको देखने को मिल जाता है। तो ये सारे डिपार्टमेंट यहाँ पे रहने वाले हैं। डिप्लोमा कर रखा है, बीटेक कर रखा है, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखा है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है, लेकिन अगर आप में से किसी के पास मिनिमम छः महीने का एक्सपीरियंस है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो इन्होंने मेंशन कर रखा है नोटिफिकेशन के अंदर कि लास्ट थ्री मंथ का इन्होंने सैलरी स्लिप बोला है। तो जिन्होंने छः महीने किसी कंपनी में काम कर रखा है तो उनके पास सैलरी स्लिप होगा लास्ट थ्री मंथ का। सैलरी स्लिप मतलब कि कंपनी कभी सैलरी स्लिप प्रोवाइड नहीं करवाती, आपके बैंक अकाउंट के अंदर जो भी पैसा आ रहा है और आप अपनी बैंक में जा सकते हैं और जो आपके पास बैंक डायरी है उस पर आप अपडेट करवा सकते हैं, वही आपका सैलरी स्लिप रहेगा। वो आपको लेके जाना पड़ेगा, बैंक में पहले जाना है, अपना बैंक डायरी अपडेट करवाना है, उसके बाद आप यहाँ पे जाके उस डायरी को यहाँ पे स्कैन करवा के अपने मोबाइल के अंदर ले सकते हैं और यहाँ पे आप दिखा सकते हैं लास्ट थ्री मंथ का। तो ये आपका सैलरी स्लिप हो गया। एंड यहाँ पे जो आपको जाना पड़ेगा वेन्यू यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है, ये आपका एक इंजीनियरिंग कॉलेज है, इस पे आपको जाना पड़ेगा और यहाँ पे जाके अपने वॉक इन इंटरव्यू को अटेंड करना है। कब जाना है, यहाँ पे आपको जाना है सबसे पहले तेईस नवंबर 2023 को सुबह साढ़े आठ बजे से लेके यहाँ पे साढ़े नौ बजे तक, मतलब कि सुबह साढ़े नौ बजे तक आपका एंट्री होगा। तो आप इस टाइम आप कभी भी जा सकते हैं और अपने वॉक इन इंटरव्यू को यहाँ पे अटेंड कर सकते हैं। ये आपका रजिस्ट्रेशन टाइमिंग रहेगा। जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सुबह साढ़े आठ बजे से लेके सुबह साढ़े नौ बजे के बीच में एंटर करेंगे उन्हीं को एंट्री अलाउ है। अगर आप साढ़े नौ बजे के बाद एंटर करते हैं तो आपकी एंट्री यहाँ पे नहीं होगी, तो मैं आपको पहले क्लियर कर रहा हूँ। और यहाँ पे इन्होंने क्यू आर कोड दे रखा है जिसको स्कैन करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जाने से पहले रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, उसके बाद आप कभी भी जा सकते हैं वहाँ पे जाके और एक बार रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं वो जरा हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, तीन हार्ड कॉपी लेके जानी पड़ेगी आपको और सॉफ्ट कॉपी आपको लेके जानी पड़ेगी आपके रिज्यूमे और CV का। उसके अलावा यहाँ पे हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी आपको लेके जानी पड़ेगी आपके जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं, जैसे कि डिप्लोमा, बी बी टेक और आपने एम एम टेक कर रखा है, कोई अप्रेंटिसशिप कर रखा है, तो ये सारे सर्टिफिकेट वहाँ पे आपको हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी में आपके मोबाइल में होने चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे मैंने आपको बताया कि तीन महीने का सैलरी स्लिप आपको लेके जाना है। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे बोलेंगे कि हम तो किसी कंपनी में काम कर रहे हैं लेकिन सैलरी स्लिप कंपनी प्रोवाइड नहीं करवाती। तो सैलरी स्लिप वो स्लिप होता है जैसे कि आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और आपका जो पेमेंट आता है डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में आता है और वहाँ पे आपको मैसेज आ जाता है कि इस यहाँ पे इस कंपनी ने आपको क्रेडिट किया है, ठीक है।
तो यहाँ पे आप उस मैसेज को भी दिखा सकते हैं, उसका स्क्रीनशॉट लेके आप उनको देख दिखा सकते हैं कि मेरे अकाउंट में पैसा आ रहा है। या फिर आप अपने बैंक जा सकते हैं, बैंक जाने के बाद आपके पास जो डायरी है बैंक डायरी, उसके अंदर अपडेट करवा सकते हैं और उसके अंदर जो तीन महीने का लास्ट जो अपडेट हुआ है उस अपडेट को वहाँ पे आप उनको शो कर सकते हैं। तो ये आपका सैलरी स्लिप हो गया। अब किसी कंपनी में आप छः महीने से काम कर रहे हैं तो आप लास्ट थ्री मंथ का ही दिखाना है उनको और कुछ नहीं करना है। एंड यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएगा वो यहाँ पे साढ़े नौ बजे के बाद सुबह क्लोज हो जाएगा। साढ़े नौ बजे से पहले आप एंटर कर लीजिएगा तो कर लीजिएगा, साढ़े नौ बजे के बाद एंट्री अलाउ नहीं है। अब यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है सबसे पहले तो ये एक स्कैन दे रखा है क्यूआर कोड, इसको स्कैन करना पड़ेगा। स्कैन करने के बाद आपके सामने ये टैब ओपन हो जाएगा जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। प्रोडक्शन ड्राइव यहाँ पे रहेगी तेईस नवंबर 2023 का। इसको आपको क्या करना पड़ेगा, अपने डेटा को यहाँ पे डालना पड़ेगा, जैसे कि आपका ईमेल आईडी क्या है, आपका नाम क्या है, एंड आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपका ईमेल आईडी क्या है, दोबारा आपको डालना है। उसके बाद आपके फ़ोन नंबर आ जाएंगे, जो भी आपके मोबाइल नंबर है। उसके बाद आप कौन से रोल के लिए यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको जो भी ठीक लगे, सुपरवाइज़र के दो रोल हैं, सीटर के दे रखे हैं, प्रोडक्शन का लीड का दे रखा है, तो जो भी जिस डिपार्टमेंट में आप अप्लाई करना चाहते हैं उसमें जा सकते हैं। करंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, आपके पास कितना एक्सपीरियंस है। उसके बाद यहाँ पे आप अवेलेबल हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं, यहाँ पे इस लोकेशन के लिए यस और नो आंसर करने के बाद सबमिट वाला बटन है, इस पर क्लिक करके फाइनली आपको सबमिट कर देना है। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। उसके बाद तेईस नवंबर को आपको जाना है, अपने डॉक्यूमेंट लेके, जो कि मैंने आपको बताया, सारे डॉक्यूमेंट लेके वहाँ पे पहुँच जाना है, अपने वॉक इन इंटरव्यू को अटेंड कर लेना है। सैलरी के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए एवरेज सैलरी बता रहा हूँ मैं यहाँ पे, एग्जैक्ट सैलरी तो आपके इंटरव्यू पे डिपेंड करता है। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है मेरे भाई तो यहाँ पे आपका सैलरी रहेगा वो बत्तीस हज़ार रुपये से लेके सैंतीस हज़ार रुपये के बीच में ही आपका मंथली सैलरी आपको देखने को मिलेगा, प्लस अकोमोडेशन अलग और भी अदर फैसिलिटी आपको अलग से मिलेगी। डिप्लोमा कर रखा है तो, बीटेक कर रखा है तो आपका जो सैलरी रहता है यहाँ पे वो आपका सैंतीस हज़ार रुपये से लेके पैंतालीस हज़ार रुपये के बीच में मंथली सैलरी आपको रहता है, प्लस अदर फैसिलिटी, अकोमोडेशन और सारी चीज़ें अलग से आपको देखने को मिलेगी। सिलेक्शन प्रोसेस आपका no doubt work in interview के बेस पे देखने को मिलेगा। इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। ये लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दी है, Apply Now वाले बटन पे क्लिक करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। और तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब आप सर्च कर रहे हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।